Hello everyone and welcome to the YouTube channel of A twenty four knowledge. आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे हाई कोर्ट ऑफ दिल्ली के जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट और रिस्टोर एग्जामिनेशन ट्वेंटी ट्वेंटी की। ये फॉर्म आ चुका है, चालू हो चुका है, तो आपको अगर अप्लाई करना है ऑनलाइन तो घर पर बैठकर आप इसे कैसे फॉर्म को भर सकते हैं बिना कोई गलती किए, ये आज हम इस वीडियो के अंदर हम पूरा बताएंगे। आप बने रहिएगा हमारे साथ। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी भर्ती जॉब तब भी आती है आपके पास नोटिफिकेशन आसानी से पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को इसी के साथ। सबसे पहले यहाँ पर आपको दो चीज़ें दिखाई दे रही होंगी log in to apply online के अंदर, जहाँ पर फ्रेश कैंडिडेट लॉगिन का एक आइकन दे रखा है और एक दे रखा है ऑलरेडी लॉग्ड इन कैंडिडेट का। तो अगर जिन स्टूडेंट्स ने पहले से आईडी अपनी बना ली है तो वो दूसरे नंबर के इस लिंक पर क्लिक करें और अंदर जा सकते हैं। और अगर मान लीजिए कोई नया स्टूडेंट है, यहाँ पर हाई कोर्ट ऑफ दिल्ली का ये फॉर्म भरना चाहता है तो वो पहले वाले आइकन पर क्लिक करके अंदर चला जाएगा। अंदर जाने के बाद आपको कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा और इस पेज के अंदर आपको कुछ चीज़ें जो हैं यहाँ पर भरनी है। जहाँ पर पहला चीज़ दे रखा है name of candidate as per matriculation या टेंथ सर्टिफिकेट, यानी कि टेंथ क्लास का जो भी सर्टिफिकेट है आपके पास या मैट्रिक के अंदर जो भी सर्टिफिकेट है आपके पास, आपकी जो मार्कशीट है उसके अंदर आपका क्या नाम है। ठीक है, तो चलिए नाम हम भर देते हैं यहाँ पर। कोई भी कोई भी आपका नाम हो सकता है, वो आपको पूरा भर देना है यहाँ पर। दूसरी चीज़ है डेट ऑफ बर्थ। ठीक है, यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ ले लेनी है। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर आप उसे भर दीजिएगा। ये हुआ हमारा दूसरा स्टेप। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर पोस्ट अप्लाइंग फॉर, आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। जब आप इस आइकन पर क्लिक करेंगे तो ये आपके पास खुलेगा जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट या फिर रिस्टोर का, तो आप इसे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपको भरनी है ईमेल आईडी। ठीक है, आप कोई भी अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे ले लेना और उसको भर देना। जैसे ही आप यहाँ पर आईडी आपनी लिख देते हैं जीमेल डॉट कॉम, उसके बाद आपको यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा। ये चार कैरेक्टर का मिनिमम होना चाहिए और मैक्सिमम आप आठ से दस का रखें, जिसके अंदर आप कैरेक्टर्स यूज़ कर सकते हैं, जहां पर आप नंबर्स यूज़ कर सकते हैं और अल्फ़ाबेट यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इसी के थ्रू आप पासवर्ड बना लीजिएगा। उसके बाद आता है आपका मोबाइल नंबर। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान देनी है कि मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आपकी जाने वाली है। तो ओ टी पी जब जाएगी इसका मतलब मोबाइल नंबर जो भी आप ले रहे हैं वो आपका इस समय एक्टिव होना चाहिए। तो वो मोबाइल नंबर आप यहाँ डालें और गेट ओ टी पी का बटन दबाएं ताकि आपके पास वो ओ टी पी यहाँ पर मिल जाए। ओ टी पी जैसे ही आपको मिल जाएगी, आपने ओ टी पी डालनी है। यहाँ पर एक पेज ओपन होगा जहाँ पर आपको ओ टी पी डालनी है। उसके बाद आप उस ओ टी पी को कन्फर्म करने के बाद आएंगे यहाँ पर। ठीक है, ये है हमारा रजिस्टर्ड कैंडिडेट लॉगिन, जिसके अंदर आपको अपनी ईमेल आईडी, डालनी होगी, आपने जो डेट ऑफ बर्थ डाला है वो डालना होगा और पासवर्ड डालना होगा। इसके बाद हम आगे की बात करेंगे। जैसे ही आप वहाँ पर सबमिट करेंगे तो आप इस पेज पर पहुँच जाएंगे जहाँ पर आपको ये welcome करता है। यहाँ पर कुछ एक्शन और स्टेटस आपके दिए हुए हैं। तो ये जैसे ही चीज़ें आपकी कंप्लीट होती जाएगी यहाँ पर आपका टिक का साइन, राइट का साइन आता चला जाएगा। तो सबसे पहली चीज़ जैसे इसमें है action number one, fill the application. तो इस पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद पहुँचेंगे हम इस पेज के ऊपर। पहला पेज के अंदर पहला जो आइकन है हमारे पास कहता है click here to fill personal detail. तो अपनी जितनी भी पर्सनल डिटेल्स है, जैसे कि आपका नाम क्या है, आपके फादर का नाम क्या है, आप कहाँ रहते हैं, ये सारी चीज़ें आपके पहले आइकन के अंदर कंप्लीट होंगी। दूसरा आइकन हमारे पास है click here to fill qualification details. आपने कौन सा एग्ज़ाम पास किया हुआ है, आप कहाँ तक पढ़े हुए हैं, ये सारी क्वालिफिकेशन की जितनी भी चीज़ें हैं वो आपके सेकंड उसमें आ जाएंगी। तीसरा लिखता है click here to fill experience detail. तो आपके पास अगर कोई एक्सपीरियंस है तो आप मेंशन कर दीजिए इस तीसरे नंबर पर। और चौथा है click here to fill additional detail. अगर कोई एक्स्ट्रा आपके पास इंफॉर्मेशन है जो इन तीनों आइकन्स के अंदर नहीं आती तो आप यहाँ पर जा कर के क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम क्लिक here to में स्टार्ट करते हैं फिल पर्सनल डिटेल्स के अंदर। तो यहाँ पर आपके पास इस तरीके का फॉर्म ओपन होगा। अब देखिए यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर जो है ना वो आपका डायरेक्टली फिल किया हुआ है, वो है दिल्ली। तो जिन भी चीज़ों पर स्टार लगा हुआ है या एस्ट्रिक लगा हुआ है वो मैंडेटरी हैं, इसका मतलब वो भरना ज़रूरी है आपको। तो जैसे यहाँ पर examination centre city directly Delhi आ रहा है, यहाँ पर मैं इसे नहीं भर रहा हूँ, ये डायरेक्टली आएगा, तो आपको यहाँ पर चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा चीज़ आता है name of candidate post applied for. तो देखिए नेम आपका डायरेक्टली खुद ही आ जाएगा और यहाँ पर आप मिस्टर मिसिज ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर मिस्टर यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ होगी वो आ जाएगी यहाँ पर। डेट ऑफ बर्थ एज जो है वो एक जनवरी दो हज़ार बीस से ये मानेगा, मतलब एक जनवरी दो हज़ार बीस तक आपकी जो भी डेट है वो ये है तेईस साल चौबीस दिन, ठीक है। ये आपने इस यहाँ से ली है, ठीक है ना। तो आपके डेट ऑफ बर्थ से एक जनवरी दो हज़ार बीस तक। फिर उसके बाद आपसे पूछता है प्लेस ऑफ बर्थ क्या है आपका, तो आप वो भर दीजिए। उसके बाद ये आपसे प्लेस ऑफ बर्थ पूछेगा कि आपका जन्म कहाँ पर हुआ है, जन्म स्थल क्या है आपका, वो आप बताइए। उसके बाद आता है यहाँ पर फादर्स नेम, ठीक है, पिताजी का नाम क्या है आपका। जेंडर आप मेल फीमेल थर्ड जेंडर जो भी हैं आप सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद लिखा है present address, do not mention your name again, ठीक है। यहाँ पर आपका प्रेजेंट एड्रेस जो भी है वो आपको यहाँ तीन बॉक्सेस के अंदर फिल करना है, ठीक है। इसके बाद परमानेंट एड्रेस फिल करना है। अब देखिए परमानेंट एड्रेस अगर प्रेजेंट एड्रेस से सेम है तो आप यहाँ पर जो चेक बॉक्स रखा हुआ है इस पर आप क्लिक करेंगे तो सेम का सेम कॉपी हो जाएगा, तो आपको वापस भरने की ज़रूरत नहीं है।
ईमेल आईडी ऑटोमेटिकली यहाँ पर दी हुई है। अगर आपके पास एस टी डी फ़ोन number है यहाँ पर टेलीफोन नंबर, तो आप यहाँ मेंशन ज़रूर कर देना, और नहीं है तो मोबाइल नंबर आपने यहाँ पर पहले से ही दिया हुआ है। उसके बाद करते हैं मोबाइल नंबर दस डिजिट का, अगर आपके पास कोई दूसरा है तो वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद आपका माताजी का नाम यहाँ पर आ जाएगा, आपकी सिटी कौन सी है वो यहाँ पर लिख देंगे आप, डिस्ट्रिक्ट कौन से ज़िले में आप रहते हैं, तो शहर, ज़िला, और उसके बाद आपके पास स्टेट कौन सा है, आप किस स्टेट्स के निवासी हैं वो यहाँ पर आ जाएगा। उस स्टेट का आपका पिन कोड क्या है डिस्ट्रिक्ट का, वो भी आप यहाँ पर रख देना। उसके बाद आपकी सिटी, सिटी का पिन कोड जो भी होगा वो आप दे ही सकते हो यहाँ पर, ठीक है, स्टेट आप दे ही सकते हो। अब देखिए यहाँ पर जो प्रेजेंट एड्रेस है, अगर ये सिटी, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और पिन कोड सेम है तो आप ये जब चेक बॉक्स पर साइन टिक करेंगे तो ये सारा का सारा आपका सेम ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अल्टरनेट ईमेल आईडी भी आप यहाँ पर प्रोवाइड करा सकते हो। इसके बाद हम थोड़ी सी और डिटेल मांगते हैं, जैसे कि कैटेगरी। कैटेगरी कौन सी आपके, आप जनरल में आते हो, इकोनॉमिक वीक सेक्शन यानी कि ई डब्ल्यू एस से आते हो, ओ बी सी से आते हो, नॉन क्रीमी लेयर हो गया, शेड्यूल कास्ट हो गया, शेड्यूल ट्राइब हो गया, एस टी से हो, तो आपको यहाँ पर आपकी फिल करनी पड़ेगी। उसके बाद यहाँ पर आता है are you person with disability, यानी कि आप हैंडीकैप वगैरह तो नहीं है, अगर आप हो तो येस कर देना, नहीं हो तो नो कर देना। उसके बाद सिटीजन ऑफ इंडिया, आप इंडिया के सिटीजन हो तो हाँ कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद आप एक्स सर्विसमैन, क्या आपने पहले कभी नौकरी की है, आप एक्स सर्विसमैन हो तो हाँ या ना, उसके बेस पर आप डाल सकते हो। उसके बाद कहता है ये are you in regular service in Delhi high court, क्या आप दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर पहले से कार्यरत हैं, काम कर रहे हैं, तो उसके बेस पर अगर आप पहले से वहां पर काम कर रहे हैं और इस जॉब के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं तो येस करना, और अगर आप फ्रेशर हैं या आपके पास दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर आप जॉब नहीं कर रहे तो आप यहाँ पे नो कर देना, ठीक है। इसके बाद आता है are you a regular employee of organisations under government department, यानी कि आप जो भी पब्लिक सेक्टर हो गया, ठीक है ना, ऑटोनॉमस बॉडी हो गई, या फिर गवर्नमेंट का कोई डिपार्टमेंट है वहाँ पर एम्प्लॉय हो गया, अगर हो तो येस कर देना और नहीं हो तो नो कर देना। उसके बाद यहाँ पर दो चेक बॉक्स आएंगे, ये आपको टिक करने पड़ेंगे। टिक करोगे तो उसके बाद यहाँ पे पहुँचेंगे हम सेव पर्सनल पर्टिकुलर्स के ऊपर, ताकि आपकी सारी की सारी डिटेल्स एक बार ज़रूर इसको चेक ज़रूर कर लेना पूरे वाले को। जैसे ही आप चेक कर लोगे पूरा कि हाँ इसमें कोई गलती नहीं है, आप टिक करना और आगे बढ़ जाना इस पर क्लिक करके। तो पहले आइकन पर जो भी चीज़ें लिखी हुई थी वो हमने यहाँ पर कंप्लीट कर दी हैं। अब सेकंड नंबर पर आ जाते हैं। सेकंड हमारा है click here to fill qualification details. जैसे ही आप पहले वाले को सबमिट करोगे, सेव करोगे, आप पहुंच जाओगे दूसरे वाले पे। दूसरा वाला है क्वालिफिकेशन डिटेल्स भरने का, ठीक है। तो यहाँ पर पहली ही चीज़ ये पूछ रहा है are you a graduate, और यहाँ पर एस्ट्रिक लगा हुआ है, इसका मतलब भरना ज़रूरी है। तो आप अगर ग्रेजुएट किए हुए हो तो येस कर देना, अदरवाइज नो कर देना। उसके बाद ये आपसे कुछ बेसिक डिटेल्स पूछेगा, जैसे कि आपने मैट्रिक कहाँ से की, यानी कि दसवीं आपने कहाँ से की है। फिर ठीक है, बारहवीं की ऐसी डिटेल्स कुछ पूछेगा, ग्रेजुएशन की कुछ डिटेल्स पूछेगा, अगर आपने मास्टर्स कर रखा है किसी सब्जेक्ट में तो वो पूछेगा, अगर आपने प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन आपके पास कुछ है तो वो पूछेगा, और अदर कोई भी चीज़ आप स्पेसिफाई करना चाहते हो तो उसके लिए दो बॉक्स इसने और दे रखे हैं, तो आप वो कर सकते हो। क्या क्या चीज़ें इसने पूछी है, तो सबसे पहला है नेम ऑफ the qualification. दूसरे नंबर पर कौन कौन सी सब्जेक्ट आपने ले रखी थी आप वो लिख देना यहाँ पर। जैसे मान लो दसवीं का जो भी स्टूडेंट है वो यहाँ पर अपनी जितने भी छः सब्जेक्ट पांच सब्जेक्ट है वो लिख देगा, और ट्वेल्थ वाला जो पर्सन है वो यहाँ पर अपनी पांच सब्जेक्ट्स लिख सकता है। इसके बाद यहाँ पर मंथ कौन सा है, यानी कि किस महीने में आपने उसको पास किया और किस ईयर के अंदर आपने पास किया, ये आपकी मार्कशीट के नीचे आपको मिल जाएगा, आप आसानी से यहाँ से भर सकते हो। उसके बाद नेम ऑफ the college या फिर स्कूल जो है उसको आप लिख सकते हो यहाँ पर आसानी से। ये किस स्टेट में पड़ता है आपका स्कूल, ठीक है। ग्रेड्स किस हिसाब से हैं आपकी, मतलब on the basis of marks हैं, मतलब कि आपकी परसेंटेज के बेस पर है या ग्रेड मिलते हैं, यानी कि A grade, B grade, C grade इस तरीके से है, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद कितने मार्क्स आपने ऑब्टेन किए, कितने मार्क्स मैक्सिमम हो सकते थे, ये चीज़ें आपको यहाँ पर लिखनी है। उसके बाद आपको परसेंटेज आपकी लिखनी है यहाँ पर, वो भी दो डेसिमल के अंदर दो दशमलव तक, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर डिलीवरी मोड, डिलीवरी मोड के अंदर फुल टाइम, पार्ट टाइम या कॉरेस्पॉन्डेंस। तो अगर आप फुल टाइम कर रहे हो तो फुल टाइम कर देना। जैसे ही आप अपनी सारी क्वालिफिकेशन डिटेल्स यहाँ पर फिल कर देंगे, आप उसे सबमिट कर दीजिएगा और आप तीसरे आइकन पर पहुँच जाएंगे जहाँ पर आपको अपना एक्सपीरियंस डिटेल्स फिल करने होंगे। तो पेज जब खुलेगा तो आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक है ऐड एक्सपीरियंस और दूसरा है save and proceed to next step. इसका मतलब यह है कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप डायरेक्टली सेकंड वाले आइकन को क्लिक कीजिए और यहाँ से आगे निकल जाइए। लेकिन अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप ऐड एक्सपीरियंस पर क्लिक करेंगे, जहाँ पर आपके पास इस तरीके का एक पेज ओपन होगा जहाँ पर लिखा है फिल वर्क एक्सपीरियंस। तो कब से कब तक आपने किया है इसका आपको लिखना होगा कि कब से कब तक आपने एक्सपीरियंस लिया है, काम किया है। वो ऑर्गेनाइजेशन किस टाइप की थी, सेंट्रल गवर्नमेंट थी, दिल्ली हाई कोर्ट रही है, स्टेट गवर्नमेंट थी, पी एस यू थी, ऑटोनॉमस बॉडी रही है या अदर कोई ऑर्गेनाइजेशन थी। ये किस तरीके का जॉब था, रेगुलर था, परमानेंट था, ठीक है, इस तरीके का या कॉन्ट्रैक्ट के बेस पर था, तो ये आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। उसके बाद आपको ऑर्गेनाइजेशन का नाम यहाँ पर लिखना होगा, किस सिटी में है ये और उस सिटी का नाम लिखना होगा, ठीक है, और आप किस पोस्ट पर यहाँ पर कार्यरत थे वो लिखना होगा। इस इसके बाद नेचर ऑफ वर्क परफॉर्म और reason for leaving the service, इसके लिए आपको पाँच सौ पाँच सौ शब्द मिले हुए हैं, आप यहाँ पर अपना चीज़ लिख सकते हैं। उसके बाद आप सेव एक्सपीरियंस पे जाएंगे और उसके बाद एक्सपीरियंस को सेव कर लीजिएगा और फिर आप आगे बढ़ जाइएगा। जिन लोगों ने एक्सपीरियंस नहीं लिया हुआ है, जिन्होंने कहीं काम नहीं किया हुआ है, तो आप यहाँ पर save and proceed to next step पर बटन दबाएंगे।
उसके बाद आप पहुंचेंगे आगे की चीज़ों पर। इसमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपसे कुछ मांगेगा, जैसे नॉलेज ऑफ लैंग्वेज, हिंदी या इंग्लिश। जैसे कि अगर आप हिंदी रीड कर सकते हैं, लिख सकते हैं, बोल सकते हैं तो आप तीनों पर टिक कर दीजिए। ऐसे अगर आप इंग्लिश रीड कर सकते हैं, राइट यानी कि लिख सकते हैं, बोल सकते हैं तो आप इन पर भी टिक कर दीजिए। उसके बाद आता है do you have any relative already employed in Delhi high court, जैसे कि भाई, बहन, कज़न, अंकल, आंट या फिर पेरेंट्स। अगर कोई भी आपका रिलेटिव आपके यहाँ पर दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर है तो आप यहाँ पर इसे येस या नो कर सकते हैं। अगर आप मान लीजिए नो करते हैं, उसके बाद आपके पास चीज़ें आती हैं कि क्या आप कभी अरेस्ट हुए हैं या डिटेंशन हुआ है, तो आप नो फिर या फिर येस कर सकते हैं। सभी डिटेल्स को भरने के बाद आप यहाँ पर इन चेक बॉक्स पर चेक कर दीजिएगा और उसके बाद सेव एडिशनल डिटेल्स पर आप टिक कर दीजिए। चारों स्टेप कंप्लीट होने के बाद आप इस पेज पर पहुंचेंगे जहां पर लिखा हुआ है please select your scanned photo signature to upload it. Photo और सिग्नेचर करने के बाद आपको दोनों की इमेज यहाँ पर दिखाई देगी। ध्यान ये रखना है आपको कि जो सिग्नेचर है वो बीस के बी से और पचास के बी के बीच का होना चाहिए और आपकी जो फोटोग्राफ है उसकी इमेज जो है वो जे पी जी या जे पी ई जी के फॉर्मेट में हो और पचास से सौ के बी के बीच में हो। इतना अगर हो जाता है तो उसके बाद आप नेक्स्ट का बटन दबाएंगे और यहाँ पर आ जाएगा मेक पेमेंट और सबमिट एप्लीकेशन का। तो इसके बाद लिखा हुआ है click here to preview application form. तो आपने जो भी फॉर्म भरा हुआ है, ठीक है, आप उसको पहले एक बार ढंग से चेक ज़रूर कर लीजिएगा। सबमिट होने के बाद ये चेंज नहीं होने वाला, इस वजह से आप पहले से प्रीव्यू कर लीजिए। इस पर क्लिक करेंगे, आप प्रीव्यू कर सकते हैं। उसके बाद आप जाएंगे यहाँ पर इन सारी चीज़ों को आप पढ़ सकते हैं और उसके बाद लिखेंगे I hereby accept and confirm the undertaking yes और नो, तो आप यहाँ पर येस दबाएंगे। उसके बाद आप प्रोसीड करना चाहते हैं पेमेंट के लिए तो येस दबाएंगे और यहाँ पर आप सबमिट इस फॉर्म को कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर अमाउंट देना है छः सौ रुपये और उसके बैंक सर्विस चार्ज कुछ लगेगा। उसके बाद आप प्रोसीड टू पेमेंट गेटवे करेंगे। पेमेंट करने के लिए यहाँ पर दो तीन चीज़ें अवेलेबल हैं, जैसे कि आप डेबिट कार्ड के थ्रू जा सकते हो, आप डिटेल्स भर देना, इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू आप जा सकते हो जहाँ पर एस बी आई आपको दिया हुआ है, या फिर भीम यू पी आई के थ्रू आप भी आप इसको कर सकते हो पे। टोटल रुपए जो आपके लगने वाले हैं वो यहाँ पर छः सौ रुपये हैं और कुछ बैंक चार्जेस यहाँ पर ज़रूर लगेंगे। ये करने के बाद आप इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिएगा। तो दोस्तों इसी के साथ ही वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और यहाँ पर आपको जो अप्लाई ऑनलाइन का लिंक है वो जॉब रास्ता की वेबसाइट वगैरह सारी चीज़ों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। सारी चीज़ें आप वहाँ से एक बार ज़रूर देख लेना। Thank you.